भारत के मुसलमान भाई बेहनों को भी ये समझना होगा कि कौन से राजनितिक दल उन्हें भड़का करके उनका फायदा लेने के लिए उनको बरबाद कर रहे हैं। आज कल हम देख रहे हैं कि युनिपॉर्म सिविल कोड के नाम पर ऐसे लोगों को बढ़काने का काम हो रहा है। आप मुझे बताइए एक घर में परिवार के एक सदसे के लिए एक कानून हो। परिवार के दूसरे सदसे के लिए दूसरा कानून हो। तो क्या वो गर चल पाएगा क्या। कभी भी चल पाएगा क्या। फिर ऐसी दोहरी व्यवस्ता से देश कैसे चल पाएगा। हमें याद रखना है कि भारत के संविधान में भी नागरीकों के समान अधिकार की बात कही गई है। साथियों ये लोग हम पर आरोप लगाते हैं लेकिन सच ये है कि यही लोग मुसलमान मुसलमान करते हैं। अगर ये मुसलमानों के सही माइने में हितेशी होते तो अधिकांस परिवार मेरे मुसलिम भाई भेन स्विक्षा में पीछे न रहते हैं। रोजगार में पीछे न रहते हैं। मुसिबत की जिंदगी जीने के लिए मजबूत नहीं रहते हैं। और सुप्रिम कोट ने बार-बार कहा है। सुप्रिम कोट डंडा मारती हैं कह रही हैं। कॉमन सिविल कोट लाओ। लेकिन ये वोट बेंक के भुखे लोग। आज़ा मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं। अगर आप हमारे मुसल्मान भाई बेहनों के तरफ देखोगे हैं। और मैं देखता हूं कि जो हमारे पस्मंदा मुसल्मान भाई बेहन हैं। ये वोट बेंक की राजलिती करने वालों ने हमारे जो पस्मंदा मुसल्मान भाई बेहन हैं। उनका तो जीना भी मुश्खिल करके रखा हुआ है वो तो तबाह हो गए उनको कोई फाइदा नहीं मिला है वेकस्ट में घुजरा करते हैं उनकी आवाज सुनने के लिए कोई तयार नहीं है उनके ही धर्म के एक वर्ग ने पसमंदा मुसलमानों का इतना सोशन किया है लेकिन इसको उपर कभी देश में चर्चा नहीं हुई जो पसमंदा मुसलमान है उन्हें आज भी बराबरी का हक नहीं मिलता उन्हें नीचा और अच्छूत सम्झा जाता है इसी समाज में मैं मुसलमान समाज की बात कर रहा हूँ मुसलमान भाईयों में जो हमारे पसमंदा भाई बेहन है जो पिछड़े हुए है मैं उन्हें की बात करता हूँ पस्बंदा मुसल्मान मोची होते हैं विस्ती होते हैं जोगी होते हैं लाल बेंगी होते हैं बटियारा होते हैं मिरासी होते हैं डफाली होते हैं मुकेरी होते हैं मदारी होते हैं जुलाहा होते हैं लंबाई होते हैं बेजा होते हैं बामनिया भी होते हैं, छीया होते हैं, लहरी होते हैं, हलदर होते हैं, सिकदर होते हैं, कितनी ही जातियां! ये सब इतने पिछड़े रहे हैं इनके साथ इतना भेदभाव हुआ है भाईयों बहनों इस भेदभाव का नुक्सान उनकी कई वीडियों को भुगत ना पड़ा लेकिन भाजपा देश के हर नागरिक के लिए सबका साथ सबका विकास की भावना से काम कर रही है आईश्मान भारत योजना ने उन्हें भी स्वास्त सुविदा का हक दिया है पी एम आवास योजना के तहट उन्हें भी अपना पका घर मिल रहा है बीजेपी के कायर करता जब इन तत्यों वर तरकों के साथ मुसल्मान भाई बेहनों के पास जाएंगे तो उन्हें जादा बहतर तरीके से समझाएंगे और उनका ब्रम भी धूर होगा